नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम डायरेक्ट हिट। किसी और ने किया ना हो, लेकिन केंद्र सरकार को डायरेक्ट हिट सरकारी कर्मचारियों ने तो किया है। गोदी मीडिया, तमाम अखबारों ने तो फोटोग्राफ्स दिखाए, लेकिन टेलीविजन चैनल ने तो टोटल ब्लैकआउट किया। लाखों के तादाद में दिल्ली के रामलीला मैदान पर सरकार कर्मचारी इकट्ठा होकर old pension scheme की मांग कर रहे थे। जिस हिसाब से सामने वो भीड़ आई, भीड़ का विजुअल आया, उससे तो एक बात तय है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में old pension scheme एक ऐसा कार्ड होगा जैसा जातिगत जनगणना। कई राज्यों में old pension scheme लागू करने की राज्य सरकारों ने घोषणाएं की, कुछ जगह हो रही है, कुछ जगह प्रयास हो रहा है। क्या है ये? एक pension scheme जो पुरानी देश आज़ाद होने के पहले से चलते आ रही थी, वो ये थी कि कोई भी सरकारी कर्मचारी जब रिटायर्ड होता है तो आखिरी उसकी जो तनख्वाह है, उसकी बेसिक सैलरी और डीए मिलके जो होता है उसका 50% उसे पेंशन के रूप में जब तक वो जीवित है तब तक वो मिलता है। उसके मृत्यु के बाद यदि उनकी पत्नी जीवित है तो उस पत्नी के पास जाता है उसके मृत्यु तक। ये एक योजना थी। इसमें कर्मचारियों के पॉकेट पे कोई भार नहीं था, लेकिन एक आश्वस्त हो जाता था कर्मचारी कि यदि मेरी ज़िंदगी के 18 साल की उम्र से मैं 60 साल तक सरकार को दूं तो कम से कम मेरे रिटायरमेंट के बाद सरकार मेरी चिंता करेगी, मेरे मरने के बाद भी मेरी पत्नी की भी सरकार चिंता करेगी। और ये जब सब चल रहा था तो 2004 में एक नया pension scheme आया। वो एक आंकड़ों की जगलरी था। नया pension scheme क्या कहता है, क्योंकि पुराना pension scheme जो है वो सरकार की तिजोरी पे बोझ था, और नया pension scheme जो है उसने सरकार ने धीरे से अपना हाथ खिसका लिया। 2000 में जो नया pension scheme आया वो ये था कि आपके तनख्वाह जो आपको आती है बेसिक और डीए, उसका 10% हर महीने सरकार काटेगी और वो आपका इन्वेस्टमेंट होगा। जब आप रिटायर्ड हो जाएंगे तब वो पैसा जो सरकार ने इन्वेस्ट किया है, जो सरकार के पास फंड इकट्ठा हुआ, पैसा इकट्ठा हुआ, सरकार ने मार्केट में इन्वेस्ट किया। अब जब सरकार ने मार्केट में इन्वेस्ट करने के बाद जब आप रिटायर्ड होते हो तो उसमें से 60% पैसा यदि आप चाहो तो तुरंत निकाल सकते हो, और 40% जो पैसा है वो आपको हर महीने एक गारंटी देगा कि इतना मिनिमम आपको मिलेगा एक पेंशन के तहत। लेकिन पुराने pension scheme में आपको प्रोविडेंट फंड भी था, इसमें वो नहीं है।
जब आप 10 परसेंट कटौती करते हो तो केंद्र सरकार भी 14 प्रतिशत अपनी तरफ से देता है, राज्य सरकारें 10 प्रतिशत देती है, कारपोरेट सेक्टर में वो पचास हज़ार रुपये पे समझौता कर लेते हैं। कुल मिलाकर सरकार आपसे सेविंग के नाम से पैसा इकट्ठा कर अपना कुछ जोड़कर वो निवेश करती है। और निवेश किस में करती है? तीन चार टाइप के बॉन्ड होते हैं। एक तो सरकारी इक्विटी बॉन्ड्स है जो इक्विटी मार्केट में होते हैं और उसके रिलेटेड जितने भी इंस्ट्रूमेंट है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जिसको बॉन्ड है, डिबेंचर्स है, वो हो गए। दूसरा सरकारी बॉन्ड और सरकार का जो इन्वेस्टमेंट के अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट है उसमें। तीसरा जो है एक अल्टरनेटिव बॉन्ड है जो अलग-अलग वेराइटी जो इन्वेस्टमेंट है प्राइवेट सेक्टर के उसमें होता है। कुल मिलाकर सरकार कारपोरेट डेप्ट में भी पैसा लगाती है, जो कारपोरेट सीधा कर्जा लेती है तो उसको भी देने के लिए। अब होता क्या है, ये जो पैसा है सारा, ये पैसा इन्वेस्ट कौन करेगा, सरकार को कौन ज्ञान देगा? इसके लिए सरकार फिर एक fund manager, pension fund manager नियुक्त करती है। तो सरकार ने कुछ लोगों को फंड मैनेजर नियुक्त किया है, जैसे कि Birla Sun Life, H D F C, I C I C I, S B I, U T I, L I C, Reliance fund, Kotak Mahindra, ये कंपनियां फिर इक्विटी मार्केट में बॉन्ड में सरकारी या कॉरपोरेट डेप्ट में इन्वेस्ट करते हैं। अब इसका दूसरा पहलू मैं लेके आता हूं आपको पास। वर्तमान केंद्र सरकार पुराने पेंशन स्कीम के खिलाफ क्यों है? क्योंकि वो पेंशन स्कीम जो है वो आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते, वो सरकार में रहती है और उसको आपको ब्याज देना होता है। सरकार आपको आपसे कुछ लेती नहीं है। सरकार जो आपका पीएफ काटती है वो पीएफ आपको जब चाहे तब मिल सकता है। पीएफ फंड उसमें भी सरकार के ब्याज दर आगे पीछे लेबर मिनिस्ट्री ये फ्लक्चुएट करती है। लेकिन पेंशन के मामले में तो सरकार का ना कोई कंट्रीब्यूशन, ना किसी इंडिविजुअल का कंट्रीब्यूशन, तो फंड तो इकट्ठा होता ही नहीं। लेकिन ये नए पेंशन स्कीम का जो फंड है वो कहीं ना कहीं अंबानी, अडानी जैसे कारपोरेट सेक्टर के सेवा में जाता है। ये है कैच नए पेंशन स्कीम का। जब हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई तो उस हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद सरकार की सांस रुक गई, कई राज्य सरकारों की सांस रुक गई। छत्तीसगढ़ का जो कर्मचारियों का पेंशन फंड था जो 2004 के बाद new pension scheme के तहत आया था, वो अडानी में लगा था 1800 करोड़ रुपए।
अब जब उनको लगा कि अडानी के शेयर ही नीचे गिर गए हैं तो फिर रिटर्न क्या आएगा और हम इनको क्या दे पाएंगे। तो ये जो रिस्क है इन्वेस्टमेंट का, स्टॉक मार्केट का, ये जो सट्टा है स्टॉक मार्केट का, इसमें सरकार आपका पैसा लगाती है। यदि मैं ऐसा कहूँ तो यह अतिशयोक्ति नहीं होगी। जब हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई तो पता पड़ा कि एलआईसी से लेके एसबीआई से लेके कई कंपनियों ने, एलआईसी का भी फंड, एसबीआई का भी, यूटीआई का भी फंड अडानी में लगा हुआ था। सरकार के जो चाहता कारपोरेट सेक्टर होता है, जो सरकारी दामाद जिसको हम कहते हैं, यदि वो उद्योगपति प्रधानमंत्री का मित्र है, सरकार का मित्र है, तो उसको पैसा मिलने में बहुत आसानी होती है, क्योंकि ये पेंशन फंड भी उसमें लग सकता है, क्योंकि ये प्रोविजन है new pension scheme में। तो new pension scheme में क्या है, आपका पैसा सेविंग, सरकार आपको बता रही है कि आपके रिटायरमेंट के बाद आपको कुछ मिलेगा, इसलिए आप अभी दस प्रतिशत दे दीजिए, कुछ हम भी जोड़ते हैं चौदह प्रतिशत। तो सरकार के पास आप जब तक रिटायरमेंट होते हो तब तक आपका पैसा सरकार ने निवेश किया है। वो निवेश किसमें किया है, तो निवेश करने वाले जो फंडिंग मैनेजर्स है वो भी सरकार नियुक्त करती है, वो भी निवेश उसी में करवाएगी जो केंद्र सरकार चाहेगी। और अडानी के ऊपर कैसी केंद्र सरकार मेहरबान है, जो अपने गिने चुने लोगों पे, अंबानी पे कैसी मेहरबान है, ये किस्से आपके लिए नए नहीं हैं। इसीलिए कर्मचारी चाहते हैं कि आप हमारा पैसा लेके निवेश करके हमको ही वापस करें। ये तो कर्मचारी खुद कह सकते हैं, कई लोग हैं जो आपको एडवाइस कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगा सकते हैं। सरकार क्यों लगाए और हमसे पैसा क्यों काटे? ये सरकार का दायित्व है कि रिटायरमेंट के बाद सरकार हमारा ख्याल रखे। हमारे देश में आज भी सोशल सिक्योरिटी के नाम से नहीं के बराबर है। हमारे यहाँ विधवाओं को, हमारे यहाँ विकलांगों को पेंशन मिलती है, लेकिन जैसे यूरोप में कई देश हैं जहाँ रिटायरमेंट के बाद पूरा खर्चा उस रिटायर्ड व्यक्ति का, उस बुजुर्ग का साठ साल बाद जो रिटायरमेंट लेता है, वो सरकार अपनी जिम्मेदारी समझती है। उन्हें हेल्थ फ्री में होती है, उन्हें बहुत सारे कंसेशंस मिलते हैं, उन्हें घर में तनख्वाह भी मिलती है, पैसा भी मिलता है, तो वहाँ फिर कोई पेंशन के लिए नहीं रोता। लेकिन यहाँ तो साठ साल होने के बाद भी आपको कई जगह तकलीफ होती है। सरकार बोलती है कि पाँच लाख का आपको इलाज फ्री है, लेकिन आप जब करने जाएंगे तो आपको पता पड़ता है कि कई हॉस्पिटल आपको बेरंग वापस भेज देते हैं। एक सौ तिरालीस करोड़ का ये देश, यहाँ सोशल सिक्योरिटी लगाना बहुत मुश्किल है और इसीलिए लोग पेंशन के ऊपर निर्भर है। पेंशन कौन सी? old pension scheme, जिसके लिए लाखों के तादाद में लोग इकट्ठा हुए। ये जो आज लाखों की भीड़ थी, ये भीड़ सरकार को पहली वार्निंग थी। लोकसभा चुनाव आते आते यदि ऐसी की भीड़ और बड़ी हो गई तो सरकार को ये देखना होगा कि यदि सरकारी कर्मचारी उनके खिलाफ चला गया तो फिर सरकार को कोई बचा नहीं पाएगा, सरकार का जाना तय है। इसलिए मैंने कहा कि old pension scheme ये एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक एम्प्लॉयज़ 2024 के चुनाव के समय खेल रहे हैं कि इससे डायरेक्ट हिट नरेंद्र Modi की सरकार हो रही है, क्योंकि उनकी सरकारें कई राज्यों में हैं जो old pension scheme लगाने के लिए तैयार नहीं। कांग्रेस की जो गिने चुने राज्य हैं, उन्होंने बाकायदा अपने घोषणा पत्र में old pension scheme का जिक्र किया और लगातार old pension scheme लाने का वो प्रयास भी कर रहे हैं। हाँ, मैं मानता हूँ कि इस पे सरकारी खजाने पे बोझ पड़ेगा, लेकिन फिर सरकारी खजाने पे बोझ तो हमारे यहाँ जो नया पार्लियामेंट बना, जो इतना तो लग्जरियस बना है, मैं उसको अय्याशी नहीं कहूँगा, क्योंकि वहाँ संविधान की कॉपी भी रखी हुई है। वो इतना बड़ा लग्जरियस होम हमारे लिए ज़रूरी नहीं था, लेकिन सरकार ने किया। ऐसे कई सरकार के खर्चे हैं, हज़ारों करोड़ रुपए विज्ञापन में खर्चा होता है जिसकी ज़रूरत नहीं है। प्रधानमंत्री के एक एक विजिट पे करोड़ों रुपए खर्चा होता है, उसकी ज़रूरत नहीं है। हमारे यहाँ विदेश यात्राओं पे बहुत पैसा खर्चा होता है, उसकी ज़रूरत नहीं है। खर्चे कटौती के लिए कई जगह है, पेंशन नहीं है। पेंशन काट के आप कहीं ना कहीं कर्मचारियों को हतोत्साहित कर रहे हैं। वैसे भी 2014 के बाद नरेंद्र Modi आने के बाद जिस हिसाब से पब्लिक सेक्टर प्राइवेटाइज्ड हो रहे हैं और सरकारी नौकरियां ठेके पे दी जा रही है कई राज्यों में जहां बीजेपी की डबल इंजन की सरकार है, वहां तो वैसा ही सरकारी नौकरियां कम हैं। और आलम यह है कि महाराष्ट्र में पटवारी के पोस्ट के लिए 4000 पोस्ट के लिए साढ़े दस लाख लोगों ने अप्लाई किया। ये बेरोज़गारी के आलम में सरकार के पास यदि old pension scheme देने की यदि उनकी मनीषा भी हो तो जो हवा बनाया है कि तिजोरी पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ेगा, वो भी एक मिथ है। तिजोरी का लोड बाकी जगह से बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, जिसको कंट्रोल करना नितांत ज़रूरत है। आज इतना ही, कल फिर आता हूँ किसी विषय के साथ, तब तक देखते रहिएगा News Launcher.